हेलो फ्रेंड्स, सो इस video में हम z-index property के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। इससे पहले वाले video में मैंने आपको css पोजीशंस के बारे में बताया था, जिसमें आपने देखा होगा कि जब हम किसी एलिमेंट पे पोजीशन अप्लाई करते हैं तो वहाँ पे जो एच टी एम एल एलिमेंट है वो ओवरलैप कर रहे थे, एक दूसरे के ऊपर आ जा रहे थे। तो यदि उन एलिमेंट में आपको ये फिक्स करना हो कि कौन सा एलिमेंट जो है उसको आपको ऊपर रखना है, तो ये चीज़ जो है हम z-index property के साथ में उसको हम ये फिक्स कर सकते हैं कि कौन सा एलिमेंट जो है वो हमें दिखेगा ऊपर। ओके, चलिए एग्जांपल के साथ में देखते हैं तो और भी ज़्यादा क्लियर हो जाएगा। मैंने यहाँ पे index dot H T M L बना रखा है एंड यहाँ पे क्या करते हैं, एक डिव बना लेते हैं एंड इसका मैं क्लास दे देता हूँ मेन बॉक्स। ओके, एंड इसके अंदर मैं तीन और डिव बना लेता हूँ, डिव एंड क्लास दे देते हैं box. Okay, and box one, shift alt and down arrow press करोगे तो ये आपका कॉपी हो जाएगा। ठीक है, एंड इसमें कुछ css अप्लाई कर लेते हैं। तो हमारा है सबसे जो मेन डिव है उसको हमने क्लास क्या रखा था, मेन बॉक्स। ओके, एंड इसकी हाइट एंड विड्थ फिक्स कर देते हैं। हाइट दे दिया मैंने 400 पिक्सल एंड विड्थ में दे देता हूँ 400 पिक्सल। ओके, एंड यहाँ पे इसको बॉर्डर दे देते हैं, border 2 pixel solid red. Okay, और जो दूसरे हमारे पास डिव थे, जो इसके चाइल्ड डिव है जिसका क्लास है बॉक्स, बॉक्स वन, इसको मैं बॉक्स टू कर देता हूँ एंड ये जो है ये हो जाएगा आपका बॉक्स थ्री। ओके, तो बॉक्स पे हम css अप्लाई करेंगे तो सिंपली यहाँ पे आएंगे, लिखेंगे यहाँ पे बॉक्स एंड इसमें हाइट एंड विड्थ दे देता हूँ मैं 100 पिक्सल। ओके, एंड विड्थ दे देते हैं 100 पिक्सल। ओके, एंड मैं इन सबको कर देता हूँ position absolute. Okay, position absolute बाद में करेंगे, पहले इन सब का डिफरेंट डिफरेंट कलर अप्लाई कर देते हैं हर एक के लिए। सिंपली यहाँ पे कर देते हैं बॉक्स वन एंड इसका जो बैकग्राउंड कलर है उसको मैं कर देता हूँ red. Okay, similarly box two and इसका जो बैकग्राउंड कलर होगा उसको हम कर देंगे ग्रीन। एंड एक और हमारे पास बॉक्स है जिसका क्लास है बॉक्स थ्री, तो इसका बैकग्राउंड कलर मैं सेट कर देता हूँ ब्लू। ओके, ओके जी, तो ये हमारा H T M L and C S S complete हो चुका है। रन करके देख लेते हैं। ओके, तो हमारे पास आ, एक बॉक्स है जिसमें थ्री बॉक्सेस बने हैं। ओके, एक का कलर आपका रेड, ग्रीन एंड ब्लू है। यदि मैं इन सब पे पोजीशन अप्लाई करता हूँ, ओके, तो सबसे पहले जो बॉक्स है इसका पोजीशन हम जो मेन हमारा बॉक्स है इसका पोजीशन हम कर देते हैं relative. Okay, position relative. And जो बॉक्स है यानी कि जो इनर टैग्स हैं, जो चाइल्ड हैं इसके मेन बॉक्स के, उसका मैं कलर जो पोजीशन है इन सब का मैं कर देता हूँ position absolute. Okay, position absolute. Okay, अब क्या होगा, जैसे ही हमने पोजीशन एब्सोल्यूट करूँगा तो ये तीनों जो बॉक्स है ना ये यहाँ पे आ जाएंगे। ओके, पेज को रिफ्रेश कर लेते हैं तो आप देख सकते हो ये तीनों बॉक्स यहाँ पे आ गए। आपको पता नहीं चल रहा बट तीनों बॉक्स यहाँ पे है, क्योंकि जब हम पोजीशन एब्सोल्यूट करते हैं तो इसका टॉप से एंड लेफ्ट से बाय डिफ़ॉल्ट जीरो हो जाता है। ओके, अच्छा जी, तो यहाँ पे अब क्या हुआ कि तीनों एलिमेंट हमारे पास एक ही जगह आ गया है। यदि तीनों में से आपको किसी जैसे कि मान लो आपको रेड वाले बॉक्स को ऊपर दिखाना हो तो आप कैसे दिखाओगे, ये सारी चीज़ें हम कर सकते हैं z-index की मदद से। ओके, इसको थोड़ा सा और हम लोग अलग कर देते हैं ताकि तीनों बॉक्स हमें दिखाई दे। तो यहाँ से मैं कर देता हूँ, इसको जहाँ पे है वहीं रहने देते हैं। एंड जो ग्रीन वाला है इसको मैं कर देता हूँ टॉप से फिफ्टी एंड लेफ़्ट से भी फिफ्टी। ओके, एंड जो लास्ट वाला है इसको हम कर देते हैं टॉप से हंड्रेड एंड लेफ़्ट से हंड्रेड। ओके, तो ये हमारा जो तीनों बॉक्स है यहाँ पे दिखेगा। ओके जी, अब हमें z-index इस पे अप्लाई करना है। सपोज करो ये जो ग्रीन वाला है मुझे इसको ऊपर दिखाना है, सबसे ऊपर। ओके, तो सिंपली यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे एंड यहाँ बॉक्स टू है, यहाँ पे हमें z-index देना होगा, z-index. एंड यहाँ पे हम नंबरिंग दे सकते हैं। जैसे ही हम नंबर इंक्रीज करेंगे, जिस एलिमेंट का नंबर ज़्यादा होगा वो हमें ऊपर दिखेगा। ओके, यदि मैं इसका z-index वन कर देता हूँ, ओके, मैंने इसका z-index वन कर दिया तो आप देख सकते हो कि ये ऊपर को आ गया है। ओके, यदि मैं रेड वाले को ऊपर दिखाना चाहता हूँ तो यहाँ पे क्या करना होगा, इसका हमें z-index जो है ग्रीन वाला से ज़्यादा करना होगा। ठीक है, मैं यहाँ पे कर देता हूँ z-index एंड ग्रीन वाले का वन था, मैं इसको टू कर देता हूँ तो आप देख सकते हो कि रेड वाला जो बॉक्स है ये ऊपर आ गया है। ओके, मैं चाहता हूँ कि जो ब्लू वाला है इसको ऊपर करूँ। ओके, तो उसमें क्या करना होगा, ब्लू वाला एलिमेंट हमारा ये है बॉक्स थ्री।
यहाँ पे z-index जो है दोनों से ज़्यादा करना होगा। ओके, सिंपली यहाँ कर लेंगे z-index एंड इसको हम कर देते हैं थ्री। तो आप देख सकते हो कि इसकी जो z-index है ये सबसे ऊपर आ गई है, ये ग्रीन के ऊपर आ गई है, बट ये रेड के ऊपर आई है कि नहीं इसे चेक करने के लिए हम इसका जो टॉप एंड लेफ्ट से है इसकी वैल्यू कम करके देखते हैं। तो आई होप कि ये रेड के ऊपर आना चाहिए क्योंकि इसकी z-index सबसे ज़्यादा है। ओके, तो आप देख सकते हो ये जिसका आप z-index नंबर ज़्यादा डालोगे वो आपको सबसे ऊपर दिखेगा। ओके, सो आई होप कि आपको z-index property के बारे में समझ में आया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट video में। Thanks for watching.